दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप Easy Touch की सेटिंग kaise kare सकते हैं। Easy Touch की पूरी फुल सेटिंग बताने वाला हूँ, ठीक है। तो Easy Touch की सेटिंग करने के लिए वीवो के इस मॉडल में या फिर इसके प्रो वर्जन में या किसी भी मॉडल में आपको क्या करना होगा, ऐसे स्क्रॉल कर लेना होगा, सेटिंग पे जाना होगा। सेटिंग पे जाने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पे शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी मिलेगा, इस पे जाना है, Easy Touch पे जाना है। Easy Touch पे जाओगे तो Easy Touch को सबसे पहले इनेबल कर देना होगा। अब यहाँ पे पर्सनलाइज स्क्रीन का ऑप्शन आ जाता है कि यानी कि Easy Touch जो आपका दिखता है ये वाला, ठीक है, इसको आप किस तरह से, जैसे अभी देखो Easy Touch मेरा ऐसा है, है ना। अब इसको आप चाहो तो ये रोबोट का फॉर्म दे सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे रोबोट करके अप्लाई कर दूंगा तो ये रोबोट का फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। ये देखो ये रोबोट और कुछ देर में छुप जाएगा। यहाँ पे समर ऑरेंज का दे सकते हो, समर के हिसाब से। यहाँ पे डीडी कर सकते हो, ये कुछ इस टाइप से दिखेंगे, पहले ऐसा रहेगा फिर छुप के वैसा दिख जाएगा, ठीक है। या फिर आप चाहो तो फ्यूचर टेक का दे सकते हो। तो देखो मैं ना ज़्यादा लाल पीला हरा करने की कोशिश नहीं करता हूँ, मैं तो यही रखता हूँ, आपकी मर्जी है, आप चाहो ऑरेंज वगैरह का भी दे देना, ठीक है। तो चलो मैं भी फ्यूचर टेक को अप्लाई कर देता हूँ। स्क्रीन मैंने सेलेक्ट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे कस्टमाइज मेनू का ऑप्शन होता है, तो मेनू को हम बाद में कस्टमाइज करेंगे। यहाँ पे पहले ना हम कुछ और देख लेते हैं, जैसे डिस्प्ले इफेक्ट में तो इसकी विजिबिलिटी आपको कितनी चाहिए आप अपने हिसाब से देख लीजिए। और auto hide in full screen में आप कर लेना है, फुल स्क्रीन में कुछ चलाओगे ऑटो हाइड हो जाएगा। और ऑटो हाइड आफ्टर तीन सेकेंड, यानी कि तीन सेकेंड तक अगर मैं इसको यहाँ से इस्तेमाल नहीं करता हूँ तो ऑटो हाइड हो जाएगा। तो इन दोनों को आप इनेबल कर लीजिएगा। कोई सेटिंग रिस्टोर करनी होगी तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे कुछ मेनू होता है। अब कस्टमाइज मेनू से पहले आ, देखो ये तो मेनू लिस्ट आएगा, तो मेनू लिस्ट की सेटिंग करने से पहले आपको यहाँ पे ये सब करना होगा कि जैसे ये आपका आ गया Easy Touch, इस पर टाइप करोगे एक बार तो क्या होना चाहिए। तो जैसे मैं इस पर टाइप कर रहा हूँ मेनू खुल रहा है, तो यहाँ से आप मेनू सेलेक्ट कर रखे हो तभी खुल रहा है। तो अगर आप नथिंग कर दोगे, ध्यान दीजिए यहाँ पे तो कुछ नहीं होगा सिर्फ टाइप करने से। तो टाइप करने से मैंने यहाँ पे मेनू कर रखा है। डबल टैप करने से, अब इस पर डबल टैप करने से क्या होना चाहिए, तो मेरे हिसाब से डबल कर, करने से लॉक स्क्रीन आ जाना चाहिए। तो मैंने लॉक स्क्रीन मैंने सेट कर लिया डबल टैप करने पे। तो यहाँ पे देखो जब मैं डबल टैप करूँगा ना तो एक लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से। अब यहाँ पे प्रेस एंड होल्ड से क्या होना चाहिए, तो मेरे हिसाब से स्क्रीनशॉट आना चाहिए, तो मैंने स्क्रीनशॉट कर लिया। तो अब देखो इसको अगर मैं इस तरह से टच करके अगर होल्ड करके रखूँ इस तरह से तो स्क्रीनशॉट ले लेगा। होल्ड एंड स्लाइड ऑलवेज अवेज, ठीक है। तो अगर मैं होल्ड करके स्लाइड करूँ तो क्या होना चाहिए, जैसे कि होल्ड करके इस तरह से स्लाइड करूँ बैक हो जाएगा, ठीक है। और होल्ड करके अगर नीचे की तरफ स्लाइड करूँ, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, नथिंग हो जाएगा। अगर होल्ड करके स्लाइड करूँ नीचे की तरफ, होल्ड करने का मतलब देखो होल्ड करके अगर मैं बैक की तरफ ऐसे स्लाइड करूँ तो देखो बैक हो जा रहा है ना। तो ये बहुत कमाल का फीचर है, आपको इस्तेमाल करना सही से आना चाहिए। देखो अब इसी तरह से होल्ड करके नीचे की तरफ करना करोगे तो क्या आना चाहिए, तो मेरे हिसाब से होल्ड करके अगर नीचे की तरफ करूँगा तो सबसे ज़्यादा क्या मैं इस्तेमाल करता हूँ, तो मेरे हिसाब से मैं इस्तेमाल करता हूँ फ्लैश लाइट या Easy Touch, तो मैं फ्लैश लाइट कर लेता हूँ। तो देखो अब मैं होल्ड करके अगर नीचे की तरफ करूँगा तो फ्लैश लाइट जल गया, ठीक है। और फिर से होल्ड करके नीचे की तरफ करूँगा तो क्या फ्लैश लाइट बंद हो जाएगा, हाँ बंद हो जाएगा। अब देखो यहाँ से होल्ड एंड स्लाइड अप, तो आपको एक ऑप्शन देता हूँ कि आप यहाँ पे क्या सेट करोगे, ठीक है। आप सेट कर लो कि होल्ड करके ऊपर की तरफ करोगे तो क्या आना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे इसी तरह से मैं बैक कर देता हूँ और बैक करके अब यहाँ पे आ जाता है मेनू, यानी कि जो मेनू टाइप करके आ रहा था उस मेनू को यहाँ पे आप टूल डाल सकते हैं और यहाँ पे आप ऐप डाल सकते हैं। तो कस्टमाइज मेनू पे गया और कस्टमाइज मेनू पे जा करके यहाँ पे टूल होते हैं जो डायरेक्टली एक्शन करते हैं। देखो ये टूल हो गए, ये ऐप हो गए। अब जो जो ऐप आपको चाहिए ऐप लिस्ट में इस पे चले जाओ, जो जो ऐप चाहिए आप यहाँ से ऐसे ऐसे अपने ऐप को सेलेक्ट कर लो। मैंने बहुत सारे ऐप सेलेक्ट कर लिए हैं, जो ऐप नहीं चाहिए इसमें से वो आप हटा भी सकते हो यहाँ से। जैसे ये देखो हटा दिया मैंने। और इसके बाद आप टूल की बात कर लो तो टूल तो कुछ पहले से ही ऐड होते हैं, जो नहीं चाहिए उसको आप क्लोज कर देना, या फिर क्लिक टू ऐड पे जाना, जैसे रिकॉर्डिंग भी ऐड कर लेता हूँ मैं, या फिर बहुत सारे टूल होते हैं, होम स्क्रीन, नोटिफिकेशन, जो मर्जी वो टूल आप ऐड कर लो, जो हटाना है यहाँ से हटा सकते हो। तो अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखो होम स्क्रीन पे मैंने टाइप किया तो ये टूल आ गए मेरे डायरेक्टली। अब टूल पे अगर डायरेक्टली मैं इससे करूँगा ना तो डायरेक्ट एक्शन हो जाता है, ठीक है। और यहाँ से एप्लीकेशन आ गए ये सारे। तो इस तरह से आप सेट कर सकते हो। बाकी इसको अगर इस तरफ रख के रखना है तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि इस तरह से आपको इसको होल्ड करना है और होल्ड करके इस तरह से लाके इधर छोड़ देना है, फिर ये इधर छुप जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।